हेलो गाइस, तो कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग के जो uh, कुछ क्वेश्चन है कल मैंने शेयर किया था, आज मैं नेक्स्ट क्वेश्चन और शेयर कर रहा हूँ, दस क्वेश्चन और हैं, जो कि क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, जिसमें बताया गया है कि नेशनल ट्यूबरक्लोसिस प्रोग्राम कब चालू किया गया। तो इसमें ऑप्शन ए है उन्नीस सौ अट्ठावन, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ बासठ और ऑप्शन सी है उन्नीस सौ छियासठ और ऑप्शन डी है उन्नीस सौ चौवन। इसका सही आंसर है उन्नीस सौ बासठ में नेशनल ट्यूबरक्लोसिस प्रोग्राम चलाया गया। अब क्वेश्चन नंबर बारह है, नेशनल ट्यूबरक्लोसिस प्रोग्राम किसके द्वारा स्थानीय स्तर पर चलाए गए? उसी से रिलेटेड है, लेकिन इसमें यह पूछा गया है कि किसके द्वारा ये चलाए गए हैं। इसमें ऑप्शन ए है डायरेक्ट ट्यूबरक्लोसिस प्रोग्राम के द्वारा, दूसरा है डिस्ट्रिक्ट ट्यूबरक्लोसिस प्रोग्राम के द्वारा, तीसरा है डॉट्स के द्वारा, चौथा है नन, किसी के द्वारा नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है बी, डिस्ट्रिक्ट ट्यूबरक्लोसिस प्रोग्राम के द्वारा ये स्थानीय स्तर पर चलाए गए थे। अब क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह में बताया गया है, पूछा गया है ट्यूबरक्लोसिस प्रोग्राम का उद्देश्य क्या था। सेम ये ट्यूबरक्लोसिस के सारे क्वेश्चन हैं, लेकिन इसमें पूछा गया कि इसका उद्देश्य क्या है। ऑप्शन ए है vaccinate new born baby with BCG vaccine, जो आपको पता है कि बीसीजी वैक्सीन लगाया जाता है, कब लगाया जाता है। ऑप्शन बी है अधिकतम संख्या में टीबी के मरीज का पता लगाकर इलाज करना। ऑप्शन सी है कम्युनिटी में ट्यूबरक्लोसिस के मरीजों की संख्या बढ़ने से रोकना, और ऑप्शन डी है ऑल। तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन डी ऑल, मतलब ये इसका उद्देश्य है हर तरह की बीसीजी वैक्सीन में भी लगाना है और अधिकतम संख्या में टीबी के मरीज का पता लगाकर भी इलाज करना है और कम्युनिटी में ट्यूबरक्लोसिस के मरीजों की संख्या बढ़ने से रोकना। क्वेश्चन नंबर चौदह है, विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए है दस अक्टूबर, बी है ग्यारह अक्टूबर, सी है दस सितंबर और डी है पंद्रह मई। इसका ऑप्शन ए है सही आंसर, जो है दस अक्टूबर को ही विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, डिस्ट्रिक्ट ट्यूबरक्लोसिस प्रोग्राम किस तरह से कम्युनिटी में पहुंचाए जा रहे हैं? तो इसके ऑप्शन है option A district tuberculosis centre के द्वारा, ऑप्शन बी है डिस्ट्रिक्ट ट्यूबरक्लोसिस ऑफिसर्स के द्वारा, ऑप्शन सी है पीएचसी के द्वारा और ऑप्शन डी है सभी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, इन सभी के द्वारा डिस्ट्रिक्ट ट्यूबरक्लोसिस प्रोग्राम कम्युनिटी में पहुंचाए जा रहे हैं। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, डिस्ट्रिक्ट ट्यूबरक्लोसिस सेंटर का कार्य क्या है? इसका ऑप्शन ए है प्लानिंग है, बी ऑर्गेनाइजेशन और ऑर्गेनाइजिंग होता है, सी है इम्प्लीमेंटेशन और डी है ऑल। तो डिस्ट्रिक्ट ट्यूबरक्लोसिस सेंटर का कार्य ये हर तरह मतलब ये चारों इसमें तीनों इसमें आ, काम कर रहे हैं, जिसमें कि प्लानिंग, ऑर्गेनाइजेशन और आपका इम्प्लीमेंटेशन है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्न में से कौन सा प्रोग्राम हंड्रेड परसेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा स्पॉन्सर है?
ऑप्शन ए है national tuberculosis programme, option B है Nainital AIDS control programme, option C है A and B, option D है नन।
ऑप्शन बी है national AIDS control programme.
तो जो इसका सही आंसर है वो है option C A and B, मतलब कि नेशनल ट्यूबरक्लोसिस प्रोग्राम और ने, national AIDS control programme. Question number अठारह, आर एन टी सी पी का पूरा नाम क्या है? इसके ऑप्शन है reoccur national tuberculosis control programme, revised national tuberculosis campaign programme, revised national tuberculosis control programme और ऑप्शन डी है ऑल। तो इसका जो करेक्ट आंसर वो है revised national tuberculosis control programme. एक है कैंपेन प्रोग्राम, दूसरा है कंट्रोल प्रोग्राम। तो ये आर एन टी सी पी है कंट्रोल प्रोग्राम। क्वेश्चन नंबर 19 है जिसमें बताया गया है कि ट्यूबरक्लोसिस के मरीज का कम्युनिटी में पता लगाने का बेस्ट तरीका क्या है। ट्यूबरक्लोसिस आप सब जानते हैं, टीबी की जांच किस तरीके से कम्युनिटी में पता लगाई जाती है। तो पहला है स्पुटम एग्जामिनेशन, दूसरा है एक्सरे, तीसरा है मॉन्टुएक्स टेस्ट और चौथा है फीवर। तो इसका जो सही आंसर है ए है वो भी स्पुटम एग्जामिनेशन। स्पुटम के द्वारा ही टीबी के मरीज का पता लगाया जाता है कम्युनिटी में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है जो पूछा गया है नेशनल ब्लाइंडनेस कंट्रोल प्रोग्राम कब चलाया गया? इसका ऑप्शन ए है उन्नीस सौ बासठ में, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ बहत्तर, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ छिहत्तर एंड ऑप्शन डी है उन्नीस सौ अड़सठ। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ छिहत्तर में नेशनल ब्लाइंडनेस कंट्रोल प्रोग्राम चलाया गया। थैंक यू गाइज, और नेक्स्ट मिलेंगे अगले दस क्वेश्चंस में। तब तक सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए। Thank you for watching.